है। तो सर सवाल बड़ा यही बनता है, रिकॉर्ड हमने इनफ्लोज देखे हैं एफआईएस की तरफ से, बैक टू बैक दो साल ऐसे हुए एक लाख करोड़ से ज्यादा एफआईएस ने इंडियन मार्केट्स में डाले।
हाँ यस राइट
तो ये जो डॉलर सुनामी है इसकी हैट्रिक दिखेगी 2021 में?
हाँ। अब तक इतिहास में हैट्रिक लग चुकी है, लेकिन दो साल बैक टू बैक भी पहली बार हुए हैं कि एक लाख करोड़ से ज़्यादा रुपए आ रहे हैं।
हाँ। जी बिल्कुल सर।
तो उस फॉर्मूले से जाएँ तब तो ये थोड़ा मुश्किल काम है, लेकिन इस मुश्किल काम में ऐसा नहीं कि अगले साल आपको फिगर नेगेटिव दिखेगा 2021 में कि एफ आई बेच कर निकल जाएँगे या आपको नेट नेट सेल फिगर दिखेगा, ऐसा नहीं होने वाला है।
हम्म अच्छा। जी। ओके।
क्योंकि 2020 में आपको फर्स्ट हाफ में देखें तो नेगेटिव फिगर था, सेकंड हाफ में जो बड़ा पैसा आया वो आपको नेट पिक्चर अलग दिखा रहा है।
जी। बिल्कुल सर। हम्म
मेरा ये समझना है ये सिर्फ और सिर्फ एक बात पर डिपेंड करता है कि पैसे आएँगे या नहीं।
ओके।
पहली चीज, अमेरिका में ब्याज दरें नीची रहनी चाहिए, उसका संकेत फेड दे चुका है कि 2023 तक नहीं ब्याज दरें बढ़ेगी।
जी। जी।
अपने चलिए एक साल का डिस्काउंट कर लें, 2022 तक नहीं बढ़ेगी।
हम्म
अगर 2022 तक ब्याज दरें नहीं बढ़नी है तो इसका मतलब क्लियर कट के पैसा इक्विटी में ही बनेगा।
समझ गया सर।
इक्विटी में पैसा बनेगा तो इक्विटी का पैसा अमेरिका में ही जाएगा, ऐसा जरूरी नहीं, इमर्जिंग मार्केट्स में भी आएगा और वहाँ आएगा तो हमें भी मिलेगा। तो पहली कंडीशन पूरी होती है।
ओके। जी।
दूसरी कंडीशन जो है वो ये कि आएगा कैसे, है क्या पैसा किसी के पास, वो कंडीशन फेड पूरी करेगा।
हम्म हम्म
अगर फेड ने अपनी इजी मॉनेटरी पॉलिसी रखी है, लिक्विडिटी रखी है, स्टिमुलस पैकेज बरकरार रखा है, जिसको जितना पैसा चाहिए, कोई पैसे के लिए ना रोए,
हम्म सही बात है,
बराबर है। जिसको कॉर्पोरेट्स को, इन्वेस्टर्स को जिस तरह से लिक्विडिटी की जरूरत है वो अगर वो फेड देता रहेगा और बाकी दुनिया भर के सेंट्रल बैंक देते रहेंगे तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि पैसा ना आए। तो अभी तक तो ये दोनों कंडीशन पूरी होती दिख रही है।
पूरी होती थी।
इन दोनों कंडीशन के चलते हम ये कह सकते हैं दीप कि पैसा तो अगले साल भी आएगा।
ओके।
और अगले साल क्यों आएगा उसकी तीसरी एक वजह और कि कंपनियों की कमाई थोड़ी बेहतर होती दिख रही है, तो इसलिए हमारे लिए केस बनता है कि आप आके इंडिया में पैसा डालें।
जी। हम्म जी।
तो मैं ये तो नहीं कहता कि एक लाख करोड़ ही आएगा, शायद उतना ना मिले, लेकिन मिलेगा जरूर और रहेगा जरूर।
हम्म
नेट नेट हम पॉजिटिव होंगे, नेगेटिव नहीं होंगे।
चलिए, तो ये तो अच्छी बात है, फेड का भी सहारा है और फंड्स का भी पैसा आता रहेगा।
और वैसे भी देखिए मार्केट तो ऐसा ही है ना कि वो डॉलर की सुनामी इस तरह से, वो शोले का डायलॉग याद आता है, मैंने तो कई बार देखी है। तो वो गब्बर कहता है ना कि बसंती जब तक तुम्हारे पेड़ चलेंगे तब तक तुम्हारे यार की सांस चलेगी। <laughs> वैसे ही हाल हमारे डॉलर्स का है, जब तक डॉलर आते रहेंगे <laughs> तब तक तेजी होती रहेगी।
तो चलिए इस तेजी का मजा 2021 में भी उठाएँगे सर।
बिल्कुल,
तो फिर जो हमारे डोमेस्टिक फंड्स हैं, क्या ये भी अभी पार्टिसिपेट करेंगे या ये अपनी मुनाफा वसूली करते रहेंगे?
ये तो आप पे, हम पे और हमारे सारे इन्वेस्टर्स पे ज्यादा डिपेंड करता है कि जो नेट नेट कुछ रिडम्पशन हुए हैं वो रिडम्पशन बंद हो।
हम्म ओके।
और रिडम्पशन देखिए अल्टीमेटली कोई भी फंड मैनेजर ये नहीं चाहता कि वो कैश में रहे, और कैश में रहना सबसे ज्यादा रिस्की है।
जी। जी।
इन्वेस्टेड होकर आप रिटर्न खराब दें तो शायद इन्वेस्टर आपको माफ कर दे कि आपने गलत स्टॉक पे दाव लगाया, आपने तो पीएसयू बैंक लेके रखे थे, चले प्राइवेट बैंक, तो आपको सवाल पूछेगा आपने ये क्या सोच के लिया, आप शायद जस्टिफाई भी कर देंगे मैंने ये सोचा था।
हम्म जी। जी। हम्म
लेकिन आप ये बोलो कि मैं तो कैश लेके बैठा था जी। मैंने तो सोचा था करेक्शन आएगा तो लगूँगा। तो इन्वेस्टर सवाल पूछेगा इसका मतलब आपको बाज़ार समझ में नहीं आता।
सही बात।
आपको मैंडेट इस बात का दिया हुआ है कि आपको पैसा लगाना है। पैसा कब लगाएँगे? जब आप पैसा देंगे हम पैसा देंगे। अगर हमारे लोकल इन्वेस्टर्स जो है वो रिडीम करते चलेंगे तो फिर ये कैसे पैसा लगाएँगे? तो कुछ तो रिडम्पशन कुछ मार्केट व्यू। मार्केट व्यू मैं समझता हूँ कि बदल जाएगा और बदल रहा है लोकल फंड्स का।
ओके।
लेकिन रिडम्पशन में अगर इन्वेस्टर्स को ये लगता है कि नहीं बहुत हो गया तो मैं मैं एक इसमें एक सलाह देना चाहता हूँ 2021 के लिए। आप मत सोचिए कि मार्केट बहुत बढ़ गया मैं अपना इन्वेस्टमेंट रिडीम कर दूँ।
जी।
फंड मैनेजर है ना वो कर लेगा ना ये उसका काम है।
जी।
तो बेहतर है उन्हें टाइम करने दे कि अगर उन्हें लगता है मार्केट बहुत बढ़ गया और उन्हें कैश में आना है तो वो करें। तो घरेलू फंड बेचते रहेंगे ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि रिडम्पशन होता रहेगा क्या।
जी।
लेकिन मुझे लगता है कि एक लिमिट के बाद जो लोग निकल कर जाना चाहते हैं वो भी थक जाएँगे।
हम्म।
उन्हें भी समझ में आ रहा है कि अरे बहुत बेच दिया फ़ायदा नहीं बेचे जा रहे हैं बढ़ता जा रहा है।
जी सर।
तो वो, वो fear of missing out FOMO वो लोग लोकल इन्वेस्टर्स में भी आने वाला है।
जी।
तो इसलिए मेरे ख्याल से लेकिन 2020 में जो कुछ इन्होंने बेचा उसमें एक सिल्वर लाइनिंग भी है।
जी।
जब भी गिरेगा तो लोकल इन्वेस्टर्स भी आएँगे और जो इनके पास कैश लेवल्स हैं वो भी पैसा मार्केट में आएगा।
बिल्कुल।
तो कम से कम सबसे बड़ा हमारे लिए कंफर्ट तो है।
जी।
भगवान न करे अगले साल एफ़ का मूड बने कि नहीं हम तो प्रॉफिट बुक करेंगे भाई हम तो बेचेंगे। तो लेने वाला कौन है?
सही बात है।
तो लेने के लिए हम तैयार हैं खड़े हैं। जिन लोगों ने कैश इस वक्त बनाया है अपने पोर्टफोलियो में या फंड्स ने बनाया तो वो काम आता रहेगा। तो ये कुशन का काम करेगा। मार्केट में तेज़ी तो नहीं ला सकता मार्केट की तेज़ी को भी नहीं रोक सकता लेकिन मार्केट को गिरने से रोकने का काम घरेलू फंड कर देंगे।
तो सपोर्ट का रोल प्ले कर सकते
सपोर्ट का काम करेंगे। ये मेन लीड में नहीं है ये सपोर्ट एक्टर है।
चलिए।